हमने आगे मेन आर्टरी देखी थी। मेन आर्टरी से जब ब्लड जाता है तब एक बहुत जोरदार प्रेशर से जाता है। देखिए यहाँ पे these are known as main arteries. So ये मेन आर्टरीज से जब भी भी ब्लड जाएगा विथ धमाकेदार प्रेशर तो इसे हम कहेंगे सिस्टोलिक प्रेशर। और देखिए अब ये यहाँ पे जब जाएगा तब हमारे जो ये एट्रियम्स है वो शांति से कॉन्ट्रैक्ट होंगे क्योंकि ब्लड उसमें से निकल रहा है, तो उसको हम बोलेंगे डायस्टोलिक प्रेशर। सिस्टोलिक मतलब ब्लड का बाहर जाना और डायस्टोलिक मतलब मिनिमम प्रेशर जो आर्टरीज में होना। I hope I am making myself clear. तो मतलब सिस्टोलिक प्रेशर ऑलवेज ज़्यादा होगा which is measured in M M and M M H G. H G क्यों? क्योंकि हम मर्क्यूरी के स्टैंडर्ड में उसे मेजर करते हैं। एम एम मतलब मिलीमीटर, ठीक है। तो सिस्टोलिक प्रेशर नॉर्मली 120 मिलीमीटर होता है एंड डायस्टोलिक होता है 80 एम एम। मैंने पहले भी बोला डायस्टोलिक मिनिमम प्रेशर होगा और सिस्टोलिक ज़्यादा क्योंकि ब्लड को बाहर निकालने में बहुत फोर्स लगती है। और अगर ये प्रेशर गलती से भी बढ़ जाता है तो उसे हम कहते हैं हाइपरटेंशन, और अगर कम हो जाता है तो उसे हम कहते हैं हाइपोटेंशन। अब इसे मेजर कैसे करते हैं? तो बेसिकली ब्लड प्रेशर को मेजर करने के लिए the instrument is known as sphygmomanometer. I am repeating, sphygmomanometer. अब यहाँ पे दो रीडिंग्स ली जाती है, सिस्टोलिक एंड डायस्टोलिक की। आप डॉक्टर के पास जाते होगे तो आपने देखा होगा कि ऐसी हमें कफ भराई जाती है, फिर इस रबर बल्ब को हम प्रेस करते हैं तो एयर सक्शन होके ये कफ फूलने लगता है और यहाँ से मर्क्यूरी लेवल राइज होने लगता है। Basically this is known as sphygmomanometer. तो ये जैसे ही राइज करता है, ये एयर क्या करता है, हमारे आर्टरीज को प्रेशर करता है। प्रेशर करेगा तो एक ब्लड फ्लो होगा। अब जैसे ही आप यहाँ से वो एयर को रिलीज़ करोगे, ब्लड जो हमारा होगा वो यहाँ से आने में चालू हो जाएगा। जैसे ही आएगा वो प्रेशर यहाँ पे मेजर होता है। फर्स्ट प्रेशर जो आता है is known as systolic, और फिर सिस्टोलिक प्रेशर में हम हार्ट बीट्स को सुन सकते हैं with the help of stethoscope. और जब ये हार्ट बीट्स बंद हो जाए तो हम उसे कहते हैं diastolic pressure which is around 90, जो हम हार्ट बीट ख़त्म होने पर हमें पता चलेगा। हार्ट बीट ख़त्म होना मतलब बंद नहीं हो जाता, उसकी आवाज़ कम हो जाती है।